Hello guys, welcome to another part of web designing course. तो गाइज इस पार्ट में हम लोग सीखेंगे सीएसएस लिंकिंग के बारे में। तो हम लोग अभी लिंकिंग के बारे में सीखेंगे कि लिंकिंग कैसे होती है और एक्चुअली में लिंक हम लोग कैसे बनाएंगे उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल्स लिंकिंग के बारे में सीखेंगे। ओके, तो उसके लिए हम लोग अभी क्या करेंगे, मैं आपको एक साइट यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको। ओके, कि हम लोग कैसे अभी करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं एक साइट यहाँ पे एंटर करता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखो, ये एक साइट है। ओके, इस साइट के अंदर अगर मैं यहाँ पे ले जा रहा हूँ, माउस, माउस ले जा रहा हूँ ना, तो यहाँ पे आप लोग को वो लिंक के अंदर कलर की चेंज दिख रहा होगा। मतलब ये एक लिंक है, क्योंकि यहाँ पे रीड मोर की ऑप्शन दिया गया है। अगर उसके ऊपर मैं क्लिक करूँ तो ये पूरी की पूरी पेज ओपन हो जाएगी। मतलब ये एक लिंक ही है। ओके, अगर यहाँ पे देखो उसके ऊपर मैं माउस ले जा रहा हूँ तो उसकी कलर भी चेंज हो रहा है। तो ये सारी चीज़ हम लोग आज इस वीडियो में कवर करेंगे। ओके, तो कैसे, तो हम लोग अभी चलेंगे हमारे यहाँ पे डैशबोर्ड के अंदर। यहाँ पे बेसिक से स्ट्रक्चर मैंने बनाई है और सीएसएस को यहाँ पे लिंक करिए। हम लोगों ने जो भी कुछ करेंगे सीएसएस के अंदर करेंगे। ओके, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐड करते हैं, कुछ टेक्स्ट ऐड करेंगे, उसके बाद सीएसएस के अंदर सारी की सारी चीज़ें करने लगेंगे। ओके, तो उसके लिए हम लोग एक पी टैग यूज़ करेंगे। ओके, तो मैं कुछ लिख देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो मैंने लाइन लिखी है। ओके, उसके बाद हम लोग क्लिक here add करेंगे। ओके, इसके लिए मैं यहाँ पे ए और यहाँ पे उसी साइट की लिंक यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। ओके, नहीं तो हम लोग हच यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे क्लिक here okay करके मैं ऐड कर रहा हूँ। ओके, इतना ही आपको करना है। ये लिंक, ये एक लिंक अभी बन चुकी है। ओके, उससे मैं सेव करा और उसकी अभी आउटपुट देखेंगे। ये देखो, ये ऑलरेडी एक आउटपुट बन चुकी है। ओके, तो अभी चलते उसके अंदर कोडिंग करेंगे। यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं देखने को चेंजेस मिलेगा क्योंकि हम लोगों ने उसके अंदर कुछ कोडिंग भी नहीं की है। ओके, सिर्फ यहाँ पे एक लिंक हम लोगों ने बनाई हुई है। ओके, तो उसके बाद हम लोग जो भी चीज़ें करेंगे सीएसएस के अंदर करेंगे। ओके, पहले यहाँ पे हम लोग जो कि उसकी सारी की सारी चीज़ें ऐड करेंगे, उसके बाद आउटपुट देखेंगे और उसके बाद मैं आपको पूरी तरह से क्लियर कर दूंगा जो भी चीज़ें होगा। ओके, यहाँ पे हम लोग सीएसएस के अंदर चलेंगे और यहाँ पे फास्ट ऐड करेंगे लिंक। ओके, मैंने लिंक ऐड किया। उससे पहले यहाँ पे हम आप लोग को ऐड करना है ए और कॉलन, क्योंकि हम लोग जो भी चीज़ें हम लोग को करना है वो इस लिंक के अंदर करना है। इसके लिए हम लोग यहाँ पे ए ऐड कर रहे हैं। ओके, और यहाँ पे ब्रैकेट स्टार्ट। ओके, यहाँ पे कलर सी ओ, हमने कलर ऐड किया। कलर हम लोग डार्क ब्लू रखते हैं। ओके, डार्क ब्लू हम लोग ऐड करेंगे। ओके, उसके बाद और एक चीज़ हम लोग ऐड करेंगे क्या, हवर। ओके, अभी हम लोग विजिटेड ऐड करते हैं। ओके, वही सेम चीज़ ए, और उसके बाद हम लोग विजिटेड, ओके विजिटेड, और वही सेम चीज़ हम लोग उसकी कलर ऐड करेंगे। ओके, कलर हम लोग यहाँ पे ऐड करते हैं, इसे ऐड करते हैं। ओके, और एक चीज़ यहाँ पे हम लोग ऐड करेंगे कि हवर, वही same A H O V hover, और उसके बाद और एक चीज़ यहाँ पे हम लोग ऐड करेंगे क्या, कलर, उसकी कलर हम लोग ऐड करेंगे और इसे ये रख देते हैं। और एक चीज़ हम लोग अभी ऐड करेंगे क्या, एक्टिवेट। ओके, ए एक्टिवेट हम लोगों ने ऐड किया, उसकी कलर हम लोग अभी ऐड करेंगे गोल्डन मान लो ऐड करते हैं। ओके, अभी हम लोगों ने सेव किया उसे। ओके, और उसकी आउटपुट हम लोग अभी देखेंगे। ये रही इसकी आउटपुट। ओके, अभी हम लोगों ने यहाँ पे देखते हैं जो कि सीएसएस के अंदर हम लोगों ने अभी विजिटेड, ओके डार्क ब्लू यहाँ पे लिंक की कलर दिए थे, विजिटेड यहाँ पे हम लोग अगर हम लोग यहाँ पे विजिट कर लेते हैं तो ये कलर बन जाती है। अगर उसके ऊपर हम लोग माउस ले जाती है मतलब वो हवर हो जाती है, उसकी कलर अभी चेंज हो रहा है। अगर उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो ये गोल्डन कलर बन जाती है। बट यहाँ पे आपको एक चीज़ नोटिस करो यहाँ पे, जो कि मैं कलर जो दिया था लिंक की कलर वो क्या था, डार्क ब्लू, यहाँ पे शो नहीं कर रहा। तो ऑलरेडी हम लोगों ने विजिट कर ली है तो इसीलिए ये इस तरह की दिखाई रहे, दे रहा है। ओके, अगर हम लोग यहाँ पे कुछ चीज़ और ऐड करेंगे, ओके, और यहाँ पे हम लोग गूगल डॉट कॉम ऐड करते हैं। ओके, मैंने उसे सेव करा। ओके, अभी उसके आउटपुट देखेंगे। देखो अभी जो आउटपुट रहेगा वो आपकी यूनिक रहेगा, क्योंकि हम लोगों ने अभी उसके ऊपर ना क्लिक की है ना किया कुछ की है। अगर मैं उसके ऊपर ले जाता हूँ माउस तो यहाँ पे आपको उसकी कलर भी चेंज होता दिखा, दिखाई देगा, और अगर उसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ ना तो भी उसकी कलर चेंज हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने जो भी चीज़ें ऐड की है यहाँ पे वो शो कर रहा है। अगर उसके ऊपर हम लोग क्लिक, ये देखो ऑलरेडी हम लोगों ने उसे विजिट कर चुके हैं तो उसके लिए ये, ये कलर ऐड कर रहा है। ओके, तो अभी हम लोग साइट के अंदर चलते हैं। यहाँ पे देखो ग्रीन, अगर उसके ऊपर मैं ले जा रहा हूँ तो उसकी बैकग्राउंड कलर चेंज हो रहा है। ओके, लिंक की बैकग्राउंड कलर, तो उसके लिए हम लोग इधर आएंगे और यहाँ पे ये जो कलर है ना, टेक्स्ट कलर हो गया, उसके अंदर हम लोग बैकग्राउंड कलर यूज़ करेंगे। ओके, बैकग्राउंड कलर हम लोग अभी यूज़ करते हैं, अम, मान लो ग्रीन येलो को यूज़ करते हैं। ओके, और यहाँ पे भी मैंने यूज़ करूँगा अभी, उसे पहले सेव करके उसके आउटपुट देखते हैं क्या ये काम कर रहा है कि नहीं। ये देखो ये ऑलरेडी वर्किंग मोड में है और ये काम हंड्रेड परसेंट कर रहा है। ओके, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सीएसएस के अंदर चलेंगे। यहाँ पे विजिटेड, यहाँ पे हम लोगों ने जो भी कलर ऐड किया है ना उस कलर को अभी चेंज करते हैं। ओके, वाइट थोड़ी सी यूनिक लगेगा। ओके, और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर, तो बैकग्राउंड कलर हम लोग चेंज करेंगे और उसके अंदर हम लोग वायलेट ऐड करेंगे। सेव करा मैंने, अभी उसकी आउटपुट देखते हैं। ये देखो हम लोगों ने जो बैकग्राउंड कलर चेंज की है ये ऑलरेडी लिंक को हम लोगों ने विजिट कर चुके हैं, तो उसके लिए ये इस तरह से दिखाई दे रहा है। ओके, अगर हम लोग हावर के अंदर चेंज करेंगे, ओके, यहाँ पे हम लोग अगर बैकग्राउंड कलर ऐड करेंगे ना, तो बैकग्राउंड कलर हम लोग अगर ऐड करेंगे, येलो ऐड करते हैं, सेव करा मैंने। अगर यहाँ पे आप मार्क करो, अगर उसके ऊपर मैं ले जा रहा हूँ माउस तो उसकी कलर चेंज हो रहा है। ओके, ओके, ये क्लियर हो गया ना। और, और एक चीज़ यहाँ पे नीचे एक लाइन आ रहा है, अगर उस लाइन को अगर हम लोग हटाएंगे तो कैसे, तो सिंपल हम लोग को टेक्स्ट चाहिए, उसके लिए हम लोग यहाँ पे आएंगे, सीएसएस के अंदर आएंगे, टेक्स्ट डेकोरेशन यहाँ पे देखो आप लोग मार्क करो, हम लोगों ने यहाँ पे जो टेक्स्ट डेकोरेशन ऐड किए थे, नॉन किए थे, तो इस तरह की एक आउटपुट आ रहा है। ओके, आप चाहे तो उसके अंदर टेक्स्ट डेकोरेशन ऐड कर सकते हो। अगर आप चाहो तो ये सिंपल, ऐसे आपको सिंपल दिखे तो इस तरह के आप यूज़ कर सकते हो वेरी इजीली। ओके, तो जो भी चीज़ें आपको ऐड करना चाहो, जो भी कुछ क्लियर करना चाहो, इस तरह की लिंक अगर ऐड करना चाहो तो आप इजीली ये सारी की सारी चीज़ें कर सकते हो। ओके, तो पेडिंग हम लोग रखते हैं टेन पिक्सल। अगर मैं पेडिंग एज ऐड कर रहा हूँ तो पेडिंग यहाँ पे ऐड करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो उसकी, जो कि अगर आप लेंथ उसकी बढ़ाना चाहो, ओके, तो इस तरह से आप ऐड कर सकते हो, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और एक इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।